प्रिय साथियों, आज हम Punjab Agricultural University के Jallowal सेंटर में आए हैं। यहाँ के incharge doctor T S Chahal, जिन्होंने इस नर्सरी में मैं कहूँगा कि अपना खून पसीना एक करके इस नर्सरी को सींचा है, और इसका श्रेय इनको इसलिए जाता है क्योंकि एक फ्रूट साइंटिस्ट जब एक नया पौधा एक नया आदमी अपने घर में लगाता है तो उसको ये आशा रहती है कल वो प्लांट मुझे अच्छा फ्रूट देगा, और वो फ्रूट की जो बेस होती है वो होती है रूट स्टॉक। अगर हम citrus की बात करें तो उसमें रूट स्टॉक का बहुत अहम रोल है। अब डॉक्टर साहब हमें बताएंगे कुछ चीज़ें, ये इसलिए मैं जाना जरूरी अपने साथियों के साथ शेयर कर रहा हूं क्योंकि कुछ किसान भाई, कुछ नौजवान साथी हो सकता है कि आने वाले टाइम में नर्सरी का काम करें, तो उन्हें इन चीज़ों का पता होना चाहिए कि जब हम citrus का रूट स्टॉक बनाएंगे उसमें हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। पहले डॉक्टर साहब प्रो ट्रे के बारे थोड़ा।
Pro tray basically doctor साहब this is हैगी है जी फॉर citrus.
हम्म।
citrus का जो रफ लेमन रूट स्टॉक है उसकी सोइंग के लिए we use it. Rough lemon as well as जो अदर हमारे कमर्शियल रूट स्टॉक्स हैं लाइक कैरिजो है या अदर रूट स्टॉक है, उनकी हम सोइंग के लिए करते हैं। मेन बेनिफिट इस प्रो ट्रे का है कि एक तो हर एक जो प्लांट है that's in a different cell, हर एक अलग सेल में है।
जी जी
किसी तरीके की कोई कंटेमिनेशन अगर एक प्लांट में आती है या मीडिया में आती है सो that वो दूसरे में ट्रेवल नहीं करती है।
जी।
सो सेकेंडली जब हम इनको ट्रांसप्लांट करते हैं सो what we do is इसको हम टैप करके तो पूरे का पूरा कोई रूट सिस्टम इसका डैमेज नहीं होता and then we can easily transplant.
प्रिय साथियों, यहाँ एक चीज़ आपको ये बता दें कि डॉक्टर साहब ने जैसे आपको बताया कि प्रो ट्रे का साइज हमेशा आपने बड़ा लेना है जब आपने citrus के लिए रूट स्टॉक लगाना है। कुछ किसान भाई, कुछ साथी मेरे क्या करते हैं, वो छोटा जिसमें आप वेजिटेबल के सीडलिंग लगाते हैं उसमें इस सीड को सो कर देते हैं। कुछ समय के बाद जब ये इसका पौधा बढ़ता है, जब ये रूट स्टॉक बढ़ता है तो नीचे उसकी कॉइलिंग हो जाती है, जिसके कारण उसके पत्ते पीले पड़ना शुरू हो जाते हैं और थोड़ी देर के बाद वो प्लांट मरना शुरू हो जाता है। तो हमेशा ये चीज़ का ध्यान रखना कि जब भी आपने पौधा लगाना तो जो आपका
इसकी जो डेप्थ एंड डायमीटर है वो आइडल होने चाहिए दोनों बिल्कुल।
हाँ जी। दूसरा डॉक्टर साहब ने जैसे आपको बताया कि पूरा प्लांट आपका इधर से बाहर निकाल सकते हैं, उसके लिए जो मीडिया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और जो मीडिया यहाँ पर ये यूज करते हैं वो है डॉक्टर साहब
सॉइल एंड कोकोपीट, इनको इक्वल प्रोपोर्शन में हम इनको मिक्स करके एंड the media उसको हम टोटली सोलराइज करते हैं।
जी
uh, जो हम अप्रैल में उस मीडिया को मिक्स करके हमारे पास एक कंक्रीट प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर हम रख के so we spread the media on that platform, उसके ऊपर स्प्रेड करके फिर उसको पॉलीशीट से हम कवर कर देते हैं।
पॉलीशीट से कवर कर देंगे जी।
तो कि इसलिए कि जो टेम्परेचर है वो इसमें ट्रैप हो सके और उसकी सोलराइजेशन जो है वो कंप्लीट हो सके। वो सोलराइज्ड जो मीडिया है उसे हम यूज़ करते हैं इसमें फिलिंग के लिए जी। बाद में
ये इसलिए बताना जरूरी है कि ये मत सोचिए कि हम खेत में गए, मिट्टी उठाई, लाए, उसको भर दी और हमारा काम हो गया। नहीं, आपने जब इससे पैसा कमाना है तो उसी शिद्दत से आपको पौधे को तैयार करना है, और पौधा तैयार तभी होगा जब उसको बनाने के लिए आप छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखेंगे। जैसे डॉक्टर साहब ने आपको बताया कि जो मिट्टी है, मिट्टी को हमेशा ला के सबसे पहले इसको हम बोलते हैं वर्जिन सॉइल, जिसमें किसी तरह का कोई कीड़ा ना हो, कोई जरासीम ना हो। और वो कैसे होगा, जब आपने उसको ला के धूप में रख दिया, उसको ऊपर से कवर कर दिया, कवर करने से जो भी उसमें छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हैं वो मर जाएंगे, सॉइल आपकी काम करने लायक हो जाएगी। कई जगह पे हमने ये भी देखा है कि कुछ किसान भाई सॉइल जब यूज करने से पहले उसको छान लेते हैं ताकि अगर उसमें कोई कंकर पत्थर हो वो भी निकल जाए। फिर जो मिट्टी आपके पास आई उसमें आपने उतना ही कोकोपीट मिलाना है। कोकोपीट इसलिए, डॉक्टर साहब कोकोपीट का क्या काम है?
कोकोपीट बेसिकली जो सॉइल की हार्डनेस उसे कम करता है और जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी उसे बढ़ाता है। एंड सेकेंडली जो कोकोपीट है उसमें क्या है कि रूट सिस्टम जो ज़्यादा बेटर फ्लरिश होता है साथ में उसके।
हाँ, जो इसमें जैसे हमने आपको बताया कि आप ये पूरा पौधा इसका निकाल सकते हैं, तो जब ये आप देखेंगे कि जब ये कोकोपीट इसके साथ रहेगा तो ये निकालने में भी आसानी होगी। ये देखिए, ये पौधा आप देखिए पूरा रूट सिस्टम डेवलप हो चुका है। अगर ये पॉट साइज छोटा हो तो आप खुद देखिए ये जड़ें बन, बनेगी कैसे। citrus में हमेशा टैप रूट सिस्टम होता है, ठीक है। तो हमेशा इस चीज का ध्यान रखें। इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था कि आपको ये पता रहे कि जब आप रूट स्टॉक के लिए पौधा तैयार कर रहे हैं तो हमेशा बड़े प्रोट्रेज लें, छोटे नहीं। धन्यवाद। प्रिय साथियों, जैसा भी हमने आपको बताया कि जब आपने बीज को लगाना है तो कैसा आपका सिट्री पार्ट होना चाहिए, कैसा आपको साइज होना चाहिए। उसके बाद जो एक खास चीज जो आप सभी को ध्यान देने की जरूरत है वो ये कि जब आप बड स्टिक लेंगे किसी भी citrus प्लांट की, चाहे वो डेजी का प्लांट हो, किन्नू का प्लांट हो, अर्ली गोल्ड का प्लांट हो या पंजाब जो सीडलेस जो आपकी वैरायटी है, इनके लिए आपको चाहिए कि हमेशा मदर ब्लॉक को आप किसी स्क्रीन हाउस में बनाएं।
ये
अब डॉक्टर साहब हमें बताएंगे कि कौन कौन सी वैरायटीज उन्हें लगाई है और यहाँ स्क्रीन हाउस में लगाने का क्या फायदा है। डॉक्टर साहब प्लीज।
हाँ, बेसिकली सर ऐसा है कि जो जितनी भी हमारी वैरायटीज़ हैं, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया किन्नू है, पी ए यू किन्नू वन है, डेजी है या अदर स्वीट ऑरेंज की अर्ली गोल्ड या वेंजीलिया वैरायटीज़ हैं, उनको हम प्रोटेक्टेड कंडीशन में लगाते हैं ताकि किसी भी तरीके का इंसेक्ट का या कोई भी वेक्टर है जो वो अटैक ना कर सके। Like psylla is a very big problem, जब उनके सिला का अटैक होता है या फिर एफिड या जैसिड किसी भी चीज़ का जो अटैक होता है उसे ओवरकम करने के लिए what we do इसके प्रोटेक्टेड कंडीशन में हम मदर ब्लॉक लगाते हैं। सेकेंडली जब हम मदर ब्लॉक लगाते हैं तो हम डिफाइन कर लेते हैं कि these are the plants, these are the varieties जिससे हमें बड स्टिक लेनी है, स्टिक्स लेना।
लेनी है।
It is not the way, ऐसा नहीं है कि हम किसी भी फार्मर फील्ड में जाएंगे और वहाँ से स्टिक लेकर आकर वही हम उसको बडिंग करना शुरू कर देंगे। सो डिफरेंट जो प्रॉब्लम्स हैं इंसेक्ट से आती हैं या इंसेक्ट के अटैक से बचाने के लिए और इनकी जो प्रैक्टिसेस हैं कल्चरल प्रैक्टिसेस हैं उन्हें बिल्कुल रिफाइंड रखने के लिए हम इन्हें प्रोटेक्टेड कंडीशन में डिफरेंट जो वैरायटीज़ हैं citrus की उन्हें यहाँ पर रखते हैं और यहाँ से बड स्टिक उनकी लेते हैं।
ये मकसद मदर ब्लॉक को स्क्रीन हाउस में बनाने का यही कि अपनी आंखों के सामने देखा जाए प्लांट कैसे ग्रो कर रहा है। अगर प्लांट में किसी तरह की कोई बीमारी दिखती है उसका वहीं कंट्रोल किया जाए। अगर प्लांट आपको अनहेल्दी दिख रहा है उसको रिप्लेस करके दूसरा प्लांट लगाया जाए, ताकि citrus जिसमें बात की जाती है कि इसमें वायरस के थ्रू ये एक पौधे से दूसरे पौधे में फैलता है, उसको कंट्रोल किया जाए। दूसरी बात जो हम ये देख रहे हैं कि इन पौधों पे आप देखेंगे कुछ स्प्रे हो रखा है, कुछ आपको इनके ऊपर दिखेगा पत्तियों के ऊपर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है। कोई भी हम अगर बात करें नींबू जाति के पौधों की तो उसमें एक तो हमें फंजीसाइड, अब डॉक्टर साहब इसके बारे में बताएंगे आपको।
uh, हम यहाँ पर बेसिकली ये फंजीसाइड की स्प्रे है जी, एंड uh, जैसे डिफरेंट टाइम पर एज रिक्वायर्ड ताकि प्लांट के अंदर जो भी किसी भी तरीके का फंगल अटैक ना हो, सो फंजीसाइड यूज़ करते हैं हम, बोडो मिक्सचर यूज़ करते हैं। बोडो मिक्सचर जो है हमारा वो ऐसा है कि किसी भी तरीके से जो उसकी रिसर्जेंस जो क्रिएट नहीं होती है यहाँ प्लांट में। सो एज़ पर that ये फंजीसाइड्स हम टाइम बाय टाइम इनको हम यूज़ करते हैं ताकि प्लांट हेल्दी रहे। सेकेंडली इसीलिए हम इस पर फ्रूट भी नहीं लेते हैं because हमें मेनली बड स्टिक लेनी पड़ती है। सो, अगर प्लांट हेल्दी है ओनली then हम उससे बड स्टिक लेते हैं, अगर बिल्कुल भी डिजीज़ हो फिर नहीं।
अब साथियों इस चीज़ का आप ध्यान दें कि जिस पौधे से आपने बडवुड लेनी है ग्राफ्टिंग या बडिंग करने के लिए, उस पे फ्रूट को आपको नहीं लेना। अगर आप फ्रूट लेंगे तो होगा क्या, वो सारा न्यूट्रिशन फ्रूट में चला जाएगा, जो नई शाख आपको चाहिए वो नहीं निकलेगी। मकसद हमारा ये कि हमें नई शाख मिले, उस बडवुड को ले जाके हम बडिंग करें। अगर हम इस पे फ्रूट ले लेंगे तो प्लांट क्या है, उसका न्यूट्रिएंट सोर्स सारा फ्रूट ले जाएगा और वो नई शाखा नहीं मिलेगी। दूसरा हम देख रहे हैं कि ऊपर से इन्होंने इनको काट दिया, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये नहीं है कि प्लांट लगा दिया अंदर स्क्रीन और उसने उसको छोड़ दिया कि सर आपने बोला था प्लांट लगा दो और इसके अंदर आपने देखना है, इसकी शाख तराशी करते रहना है। ये प्लांट हमेशा छोटा रहे, फैलाव अच्छा हो, जितना अच्छा फैलाव होगा उतनी अच्छी इस पे शाखाएं आएंगी, उतनी अच्छी आपको बडवुड मिलेगी। और दूसरी डॉक्टर साहब बात एक इंपॉर्टेंट citrus में ये भी है कि न्यूट्रिएंट का बड़ा इंपॉर्टेंट सोर्स है, वो हम थोड़ा बता दें कि फर्टिगेशन जो है उसको भी ध्यान रखें।
बिल्कुल जी, fertigation regularly as and when required, जो भी हमें न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है वो we can provide, उनको हम ड्रिप के थ्रू भी दे सकते हैं और फोलियर एप्लीकेशन से भी हम उनको प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है,
डॉक्टर साहब मेरे कई साथी मुझे फ़ोन करके, जैसे कंसल्टेंसी हम देते हैं ना, डॉक्टर देते हैं, वैसे हम भी देते हैं, आप भी देते होंगे कंसल्टेंसी। हमारा तो मकसद मकसद किस लिए हमें ये आए फ्रूट साइंटिस्ट हैं, तो किसी के प्लांट में कोई प्रॉब्लम आती है फ़ोन कर देगा, डॉक्टर साहब देखियो कितना करना है, मेरे फ्रूट दिख दिख रहे हैं, मेरा प्लांट नहीं अच्छा ग्रो कर रहा।
बिल्कुल,
उनको मैं ये कहता हूँ कि सबसे पहले मार्केट में जाओ, न्यूट्रिएंट मिक्सचर खरीद के लाओ, प्लांट की एज कितनी है, तीन साल चार साल, पचास या सौ ग्राम अपने पौधे को दे दो, ताकि जो उसमें कॉपर, जिंक, मैग्नीशियम, ये सारी चीजें citrus के लिए जरूरी हैं।
हाँ जी, बिल्कुल।
हम इन चीजों को ध्यान नहीं देंगे, बाद में हम कहेंगे हमारा फ्रूट झड़ गया। उसके बारे में आप बताइए, अब आपके पास आए हैं, कुछ आपसे भी सीखे जाएं।
<laughs> देख, प्लांट का जो न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट है जी तो एज पर डिपेंड करती है। Right from the first year हमने एक पूरे का पूरा हमारे पैकेज में है ना एक we have given the detail, उसमें पूरी डिटेल है कि पहले साल जैसे अगर आप बात करें तो दिसंबर में हम फार्म यार्ड मैन्योर ऐड कर देते हैं, फेब्रुअरी में हम नाइट्रोजन, फास्फोरस या फिर पोटाश के जो डिफरेंट सोर्सेज हैं उनको हम ऐड कर देते हैं। एंड नाइट्रोजन को हम दो हिस्सों में स्प्लिट कर लेते हैं, एक हम फेब्रुअरी में डाल देते हैं, एक हम अप्रैल में डाल देते हैं। Depending upon the age of the plant, हम उसको जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे हम उसका न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट उसको केटर करने के लिए ज़्यादा न्यूट्रिशन देते हैं। ऐसे ही हम जैसे पोटाशियम नाइट्रेट है, अगर हम फ्रूट क्वालिटी को एनहांस करना चाहते हैं उसकी हमारी रिकमेंडेशन है। सो, जो जो हमारी पैकेज में जितनी भी रिकमेंडेशन है उसके अकॉर्डिंगली हम न्यूट्रिशन एंड जो भी प्लांट की हेल्थ के लिए जितनी भी स्प्रेज हमारी रिकमेंडेड हैं वो हम रेगुलरली फॉलो करते हैं।
ये तो हो गए मैक्रो न्यूट्रिएंट। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का भी कुछ इन पे इनका ध्यान देने की जरूरत है।
माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी सर बिल्कुल रिकमेंडेड हैं जी, because micro nutrients हमारे जो कम क्वांटिटी में चाहिए होते हैं लेकिन उनका रोल बहुत बड़ा होता है। So we have zinc and manganese की हमारी दो रिकमेंडेशंस हैं, three point three percent and secondly जो इनकी जो स्पेसिफिक टाइम पर हम फोलियर एप्लीकेशन जो है उसको हम रिकमेंड करते हैं।
रिक्वायरमेंट जी,
Micro nutrients are equally important as macro nutrients.
macro Nutrients. तो बात यही है कि जब भी आपने citrus का पौधा घर में लेके आए हो तो इस चीज का ध्यान रखो, उसकी उसको खुराक आपको समय समय पे देनी है। ये मत सोचिए कि पौधा मैंने लगा दिया वो पौधा खुद बढ़ेगा, मेरा पानी देने से खुद उस पर फ्रूट आएगा, नहीं। और उसको खुराक चाहिए समय पे, समय पे उसको शाख राशि चाहिए, और जितना आप क्वालिटी पौधा लेके आएंगे उतनी अच्छी आपको आगे पैदावार मिलेगी। जैसे अभी हमने आपको पहले बताया, छोटे प्रो ट्रेज में आपने देखा रूट स्टॉक लगाया था, जब उनकी लेंथ देखिए, ये कोई पाँच से छः महीने का प्लांट है, जब इस साइज का हो जाए तो हम इसको फिर बड़ी जो है इसमें सिट्री पॉट में इसको शिफ्ट कर लेते हैं। अब डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताई कि जो ये सिट्री पॉट है ये सिक्वीज नहीं होता, मतलब दबता नहीं है। जब आप पौधे को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाओगे, अगर आपके पास पॉली बैग्स में है, छोटे छोटे पॉलीथीन के बैग हैं अगर, तो वो उसमें दब सकता है, लेकिन इसमें वो दबेगा नहीं। दूसरी बात ये, जो उसकी जड़ें हैं वो ऐसे लंबे फैलेंगी लंबाई में, तो आपका पौधा जो है अच्छी ग्रोथ भी पाएगा। तीसरा, जो इसमें मिक्सचर है वो मिक्सचर भी थोड़ा चेंज है, डॉक्टर साहब इसके बारे में बताएंगे। इस मिक्सचर में इन्होंने कुछ और डाल दिया। पहले हमने आपको बताया कि प्राइमरी नर्सरी में आपको वर्जिन सॉइल प्लस कोकोपीट, अब डॉक्टर साहब ने इसमें एक और चीज डाली, डॉक्टर साहब बताएंगे उसमें तीसरी चीज क्या है।
हाँ, इसमें हमने सॉइल, कोकोपीट और उसके अलावा हमने फार्म यार्ड मैन्योर को मिक्स किया ताकि फार्म जो प्लांट्स हैं उनको न्यूट्रिशन जो है फार्म यार्ड मैन्योर से रेगुलर मिलना चाहिए।
हाँ, गोबर की खाद।
लेकिन farm yard manure should be well rotten, वो ताज़ा नहीं होना चाहिए। अगर ताज़ा होगा तो इसका वो नेगेटिव इम्पैक्ट कर जाएगा उस चीज़ का। वेल रॉटन ड्राई पुराना जो फार्म यार्ड मैन्योर है उसे हम यूज़ करते हैं इस मिक्सचर में, उसको ऐड करके फिर हम इसकी फिलिंग करते हैं। ये मिक्सचर भी जितना भी है it's all solarised mixture, जो हम स्टरलाइज करते हैं वो हम कंक्रीट प्लेटफॉर्म के ऊपर, उसी की भराई जो है हम इसमें करते हैं जी।
वो इसलिए देखिए, इसके पीछे भी एक कारण है क्यों इसमें हम गोबर की खाद मिला रहे हैं। उसका कारण ये है कि जब आप इसको फील्ड में लेके जाएंगे वहां पर आपको कोकोपीट नहीं चाहिए, वहां पर आपको गोबर की खाद चाहिए। जब आप गड्ढा भरते हैं उसमें भी आप गोबर की खाद डालते हैं तो प्लांट पहले ही अडॉप्ट हो जाए उस खाद के लिए, और जब ये उधर जाए तो इसकी न्यूट्रिशन इसमें ऑलरेडी हो, ठीक है ना। Thank you doctor साहब। साथियों, अब आखिरी पड़ाव, जब वीडियो शुरू हुआ था हमने कहा था कि रूट स्टॉक लेके आएंगे, उसको लगाएंगे, उसके बाद जब उसकी पेंसिल थिकनेस होगी उसके बाद उसकी हम बडिंग करेंगे। ये हमने बडिड प्लांट हमारे पास पड़ा हुआ है, ये देखिए आपके सामने है। इसकी जो हमने बड की थी वो भी स्प्राउट हो गई है, देखिए कितनी अच्छी। इसके ऊपर आप देख सकें तो चार पत्ते इसके ऊपर निकल भी चुके हैं नई बड के। और दूसरा आप एक चीज ये देख रहे होंगे कि यहाँ पर ये जाके शाख को इन्होंने बेंड कर दिया है। अब डॉक्टर साहब खुद ही बताएंगे ये बेंडिंग क्यों की है और इसका क्या इस पे असर है। डॉक्टर साहब
हाँ, बेंडिंग सर बेसिकली जब हम इसको बड करते हैं तो बड करने के बाद what we do is के जनरली नर्सरीज ऊपर से इसको कट कर देते हैं रूट स्टॉक को। कट करने से क्या होता है कि जितना भी हमारा ऊपर रूट स्टॉक का जितना ग्रोथ है वो सारा वेस्ट हो जाता है। हम ऊपर रूट स्टॉक जो है उसको बेंड बेंड इसलिए करते हैं कि जो रूट स्टॉक के लीव्स हैं वो उनकी फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी चलती रहे, वो फोटोसिंथेट्स डेवलप करते रहें और ये बड है उसको रेगुलरली खुराक मिलती रहे रूट सिस्टम से भी और रूट स्टॉक के जो अपने लीव्स हैं या उसकी फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी उससे। जनरली जब हम इसको काट देते हैं तो बड जो है वो एकदम से जैसे शॉक के एपिकल डोमिनेंस ब्रेक होने से क्या है स्प्राउट तो करेगी लेकिन वो उस अपनी ग्रोथ को बिल्कुल रेगुलरली रखने में सस्टेन नहीं कर पाती है, साइक्लिक ग्रोथ हो जाती है। इसमें रेगुलर ग्रोथ रहेगी because leaves से उसको न्यूट्रिशन मिल रहा है और रूट सिस्टम से भी मिल रहा है।
ये देखिए पत्ते देखिए आप कितने बढ़िया से नई जो ग्रोथ हुई है, ये ये बड़ी प्लांट है। और मेन चीज़ मैं यहाँ ये बताना चाहूँगा कि जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि ये रिकमेंडेशन इनकी इस नर्सरी से ही गई है कि हमको पौधा हमेशा बेंड करके इसको एनकरेज करना चाहिए। और जो कोई भी ये ऐसे बेंडिंग सीखना चाहता है, क्योंकि करनी कैसे है, इसमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, उसके लिए डॉक्टर साहब को हम रिक्वेस्ट करेंगे कि जब कोई अगर इंटरेस्टेड पर्सन इस वीडियो को देख के आपको कांटेक्ट करे तो प्लीज़ उसको यहाँ बुला के आप थोड़ा उसको सिखा भी दें और वो फिर आगे शेयर करे, क्योंकि ये जो नॉलेज है ये बांटने से बढ़ती है, अपने पास रखने से नहीं। अब डॉक्टर साहब के पास हम आए थे, इन्होंने हमें बताया कि बेंडिंग करने से ग्रोथ अच्छी होती है और ये पौधा आपके सामने है। ऐसे ही आप मत काटिए रूट स्टॉक को ऊपर से, आप भी बेंडिंग कीजिए, लेकिन आप ये सोचेंगे कैसे करनी है, उसमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, तो वो आप इधर आके Jallowal नर्सरी में आके सीख भी सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you doctor साहब।